हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने POCO X6 Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की कॉल जो है सेंड नहीं होती तो इस problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से किसी को कॉल करते हैं तो आपके फ़ोन की कॉल जो है सेंड नहीं होती, यानी किसी को लगती नहीं आपके फ़ोन की कॉल। तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आपको मोबाइल फ़ोन का जो सिम कार्ड होता है, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल के उसे सिम ट्रे पर दोबारा से अच्छे से लगाना है। ध्यान रखिएगा, सिम कार्ड को जो है सिम ट्रे की स्लॉट वन में लगाना है, उसके बाद फोन में अंदर डाल देना है। इससे भी ये problem सॉल्व हो जाती है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रिबूट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें जो बीच वाला जो बटन है इसे नीचे रिबूट की तरफ आपको रिबूट की तरफ सरकाना है। इससे आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी problem आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से। अगला काम ये करना है, आपको फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। रीसेट आप लिखेंगे तो थोड़ी देर में आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाता है, reset wifi mobile and Bluetooth का, इसे टैप करना है। आप इस पेज में जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में ओके कर देना है। आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके फोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है problem सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अगला काम ये करना है, आपको मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने यहाँ पे अगर अपडेट का कोई सा भी बटन लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको जो है मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, तो थोड़ी देर में आपको नीचे फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो होता है। फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो दोस्तों मेरे बताए हुए इस वीडियो में सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है।